Hey girls, I am back with an extremely interesting concept. Okay, so मैं हूँ Komal Thind और आज मैं आपको बताऊंगी ऐसी दस बातें जो आपको सुंदर नहीं लगने देती। जी हाँ, सही सुना आपने। सुंदर कैसे लगें ये तो सभी बताते हैं, सुंदर लगने के लिए क्या करना चाहिए ये सभी बताते हैं, पर सुंदर लगने के लिए क्या नहीं करना चाहिए वो मैं आपको बताऊंगी। तो इसी बात पे एक लाइक तो बनता है यार। अच्छा लाइक कर दिए तो अब सब्सक्राइब भी कर दो, आगे भी तो मेरी वीडियो देखनी है ना। चलो जी, अब रीति रिवाज पूरे हो गए हैं तो हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जो दस बातें मैं आपको आज बता रही हूँ वो ऐसे दस fashion trends हैं, fail fashion trends कह सकते हो आप उसे, जो आपको सुंदर नहीं लगने देते। अगर आप भी वो ट्रेंड्स फॉलो करते हो तो पक्का है आपके ऊपर कोई ना कोई तो ज़रूर हंसा होगा, किसी ना किसी ने तो आपका मजाक ज़रूर बनाया होगा, क्योंकि यार ये सच्ची में अच्छे नहीं लगते। तो ध्यान से देखना, कहीं आप तो ये वाले fashion trends फॉलो नहीं करते, अगर करते हो तो आज से ही बंद कर दो। तो जी सबसे पहला वाला जो है वो मेकअप का एक ट्रेंड है, वो है फॉल्स आई लैशेज़ का। हमने बहुत सारी गर्ल्स को देखा है फॉल्स आई लैशेज़ यूज़ करते हुए, उनसे आई उनकी आई लैशेज़ जो है वो लंबी लगती हैं, थिक लगती हैं, ठीक है भाई लगती हैं। Instagram पे हम देखते हैं या वीडियो में देखते हैं, किसी पिक में देखते हैं, अच्छी लगती हैं, बहुत अच्छी लगती हैं, पर कभी आपने रियल लाइफ में नोटिस किया है किसी को लगाए हुए? फ़ोटो या वीडियो में जितनी अच्छी लगती हैं ना, रियल लाइफ में उतनी ही बकवास लगती हैं, बिल्कुल ही फॉल्स लगती है। मतलब फॉल्स तो नहीं है पर फॉल्स ही लगती है, मतलब बिल्कुल ही ऐसे लगती हैं जैसे फेक सी कुछ लगा लिया है, प्लास्टिक सी। हाँ, कुछ ऐसी भी होती हैं जो आपको नेचुरल लुक देती हैं, वो इतनी ज़्यादा थिक या इतनी ज़्यादा प्लास्टिक सी जैसी नहीं होती हैं, वो एक नेचुरल सा फील देती हैं, बड़ी सॉफ्ट सी होती हैं, इतनी ज़्यादा लॉन्ग लॉन्ग नहीं होती, थिक नहीं होती ज़्यादा, वो यूज़ कर सकते हो आप। तो नेक्स्ट है एक्स्ट्रा रिप्ड जीन्स। हाँ, ये वाला भी बहुत क्रेज़ हुआ पड़ा है लोगों को। जब ये वाला ट्रेंड नया नया आया था तब तो डिसेंट सा एक रिप्ड जो इफ़ेक्ट है वो होता था जीन्स पे, पर अब तो हद ही हो गई है, कहाँ कहाँ से फटी होती हैं ये जीन्स। और बोलो तो बोलते हैं कि जी फैशन है ये, फैशन खेत है सवाल लगता है जैसे टॉमी ने जीन फाड़ दी हो, बहुत बुरा लगता है यार। अगर आप भी ये वाला ट्रेंड यूज़ करते हो तो सॉरी प्लीज़ ये वाला मत करो, इतनी ज़्यादा जीन्स जो रिप होती है वो मत पहनो। अरे डिसेंट सी भी मिलती है, बहुत सुंदर लगती हैं वो। तो नेक्स्ट है ट्रांसपेरेंट ब्रा। अब बहुत सारी गर्ल्स होती हैं जो ऑफ शोल्डर ड्रेस पहनती हैं या टॉप्स जो होते हैं बैकलेस या ऐसा कुछ पहनती हैं, वो उनके साथ वो so called transparent bra use करती हैं। मकसद तो ये होता है कि वो ट्रांसपेरेंट है और किसी को दिखे ना, पर आपको पता है मज़े की बात क्या है, सबसे ज़्यादा यही वाली जो ब्रा है वो दिखती है, इतनी नोटिसेबल होती है ना ये। दूसरी वाली इतनी बुरी नहीं लगती जितनी ये लगती है, दूर से चमक रही होती है। तो बेटर है कि आप ये वाली ब्रा यूज़ करके मजाक के पात्र ना बने और कोई अच्छी सी बैकलेस जो ब्रा होती हैं उनमें इन्वेस्ट करें, वो स्ट्राइपलेस जो होती हैं सॉरी, उनमें इन्वेस्ट करें यार, वो आपको सपोर्ट भी देंगी और ये दिखेंगी भी नहीं, अच्छी लगती हैं वो वो यूज़ कर लो, ये वाली मत करना प्लीज़। तो अब है जी थिन आईब्रोज़। आईब्रोज़ शेप में हो तो अच्छे लगते हैं, बट शेप में पतली सी लाइन हो आईब्रो के नाम पे तो वो बहुत वियर्ड लगती है। ज़्यादा थिन आईब्रोज़ बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, वो बहुत ओल्ड फैशन लगती है, attractive नहीं लगती। तो आईब्रोज़ बनवाने हैं तो बनवाओ, पर इतने ज़्यादा पतले मत करवा लो कि वो ऐसे सिर्फ एक लाइन सी लगती है, अच्छा नहीं लगता वो। तो वैसे तो नेचुरल जो आईब्रोज़ हैं उनकी तो कोई रीस ही नहीं है, पर फिर भी बनवाने हैं, मुझे पता है सभी बनवाते हैं, पर उनको यार थोड़ा शेप ही देनी है आपने, ज़्यादा उनको ऐसे पतले से मत करवा लो। थिक आईब्रोज़ तो सगों आजकल ज़्यादा अच्छे लगते हैं। आईब्रोज़ से रिलेटेड ही मुझे एक बात और याद आई कि जब हम मेकअप में आईब्रोज़ को फिल इन करते हैं तो हम उसके लिए ब्लैक कलर की कई बार पेंसिल यूज़ करते हैं, बहुत सारे लोग करते हैं, मैंने देखा है। तो वो ब्लैक कलर की जो पेंसिल है उससे आपके आईब्रो ऐसे लगते हैं जैसे ब्लैक कलर का किसी ने पेंट किया हो, बहुत बकवास लगते हैं, डार्क से ब्लैक हो जाते हैं, नेचुरल नहीं लगते। तो इससे बेटर है कि आप ब्राउन कलर की जो पेंसिल्स हैं वो यूज़ करो, वो आपको नेचुरल लुक देती हैं, बहुत प्यारी लगती हैं, तो वो यूज़ करो। तो जो नेक्स्ट है वो कोई ऐसा फैशन ट्रेंड तो नहीं है कि जो बुरा लगता है, पर वो आप एक टिप ही समझ लो। तो अगर आपकी लेग्स जो हैं वो ज़्यादा चबी हैं, मतलब थोड़ी मोटी ताज़ी हैं, तो आप ना पैंट प्लाजो अवॉइड करो, क्योंकि उसमें आपकी लेग्स जो हैं वो और ज़्यादा चबी लगती हैं, क्योंकि प्लाजो पैंट्स जो होती हैं वो थोड़ी ना टाइट सी फिटिंग की होती हैं और आप उसे थोड़ा एंकल से ऊपर आप रखते हो, तो उससे आपकी जो लेग्स हैं, जो आपकी पिन्नियाँ या जिसको काफ एरिया बोलते हैं, वो और ज़्यादा मोटा थोड़ा लगता है। तो अवॉइड करो पहनना, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं वो पहन सकते हो। तो अगर आपकी लेग्स ज़्यादा पतली हैं, मतलब शैबी हैं, तो आप ब्लैक फिटेड जीन्स जो हैं वो अवॉइड करो, क्योंकि ब्लैक कलर जो है वो आपको और भी ज़्यादा पतला दिखाता है। तो इसी के साथ एक और टिप जोड़ लो कि अगर आप थोड़े से ज़्यादा हेल्दी हो तो ब्लैक कलर पहनो, उसमें थोड़े पतले लगोगे। तो मैं क्या बोल रही थी कि अगर आपकी लेग्स जो हैं वो ज़्यादा पतली हैं तो ब्लैक कलर अवॉइड करो, वो आपको और ज़्यादा दिखाएगा पतला। तो उससे अच्छा है कि आप कोई और कलर की जीन्स जो है वो वेयर कर सकते हो, पर वो ब्लैक फिटेड मत करो। तो नेक्स्ट है ब्लॉन्ड हेयर्स। अपने इंडिया में बहुत सारी गर्ल्स हैं जो ब्लॉन्ड कलर के करवा लेती हैं अपने सुंदर से ब्लैक हेयर्स को, पता नहीं क्यों यार। ब्लॉन्ड हेयर जो हैं वो हमारी इंडियन स्किन टोन के साथ अच्छे नहीं लगते। चाहे आप कितने भी फेयर हो, कितने भी गोरे हो, फिर भी attractive नहीं लगते वो इतने। इंडियंस की अंडरटोन जो होती है वो वार्म होती है मोस्टली, तो वार्म अंडर अंडरटोन के साथ जो है वो ब्लॉन्ड हेयर्स अच्छे नहीं लगते। ब्लैक या ब्राउन बहुत अच्छे लगते हैं। अगर आपको ब्लैक नहीं अच्छे लगते, आपके ब्लैक है आपको नहीं अच्छे लगते, आप ब्राउन करवा लो, कितने और कलर हैं, पर ब्लॉन्ड मत करवाओ।
अब इंडियन है तो इंडियन ही रहेंगे ना, ज़बरदस्ती के अंग्रेज़ क्यों बनना है। तो नेक्स्ट है skin colour leggings. Skin colour की लेगिंग्स या बेज कलर की लेगिंग्स जो होती हैं वो बहुत बड़ा फैशन फेलियर है, क्योंकि जब आप स्किन कलर की लेगिंग्स पहनते हो, एक तो उनकी बहुत ज़्यादा फिटिंग होती है, तो वो आपकी पूरी लेग्स की शेप जो है वो आ, कर लेती हैं गेन। तो उससे क्या होता है कि वो आपकी पूरी लगती है ऐसे जैसे लेग्स हैं आपकी, क्योंकि वो एक तो कलर भी आपकी लेग्स जैसा न्यूड होगा, तो इससे क्या लगता है कि जैसे आपने कुछ नहीं पहना, न्यूड लगती हैं आपकी लेग्स। अचानक से देखने पर या दूर से देखने पर ऐसा लगता है जैसे लेग्स के मतलब कुर्ती पहनी है या कोई टॉप पहना है, पर उसके साथ कुछ नहीं पहना यार, ऐसा लगता है, बहुत गंदा लगता है। तो इसीलिए बोल रही हूँ स्किन कलर की लेगिंग्स तो आज से ही मतलब अवॉइड, बिल्कुल ही अवॉइड कर दो। तो अगला है ब्लैक लिप लाइनर्स। कुछ लेडीज़ को मैंने देखा है कि वो ना रेड या कोई भी और डार्क कलर की लिपस्टिक यूज़ करके ऊपर से ब्लैक कलर की आउटलाइन कर लेती हैं। I am sure आपने भी कभी ना कभी ज़रूर देखा होगा। तो ये ट्रेंड भी बहुत ओल्ड फैशन है, अब नहीं चलता ये। अगर आपको लिप लाइनर यूज़ करनी है तो आपकी लिप्स के साथ मैच करते हुए यूज़ करो, लेकिन ब्लैक मत करो। तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट जो है वो है HEELS. मतलब हाई HEELS में अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो, आप अच्छे से नहीं चल सकते HEELS में अभी, तो आप अवॉइड करो पहनना, क्योंकि जब आप HEELS पहनते हो तो ये ज़रूरी है कि आप कॉन्फिडेंट होने चाहिए। अब जैसे आप चल रहे हो, आपकी वॉक वो जो है वो वैसी होनी चाहिए, मतलब HEELS के साथ। अगर आप कंफर्टेबल नहीं हो, आपसे नहीं अभी चला जा रहा है, तो आप थोड़ी देर बाद पहनो, पर आ, मतलब प्रैक्टिस करके पहनो, पर ऐसे नहीं करना कि मतलब आपको नहीं चलना आता और आपने पहन ली, क्योंकि फिर वो आपके फेस पे शो होता है कि आपको नहीं चलना आता है, आपका जो कॉन्फिडेंस है वो लो हो जाता है, तो वो अच्छा नहीं लगता। आप जैसे चल रहे हो फिर लोग भी मजाक बनाते हैं कि देखो चलना नहीं आता और पहनी हुई है। तो इससे अच्छा है कि आप प्रैक्टिस करके पहन लो, तब तक आप फ्लैट से और कोई स्टाइल पहन लो, पर हाई HEELS तभी पहनो जब आपको अच्छे से चलना आ गया, उसमें कॉन्फिडेंटली आप चल सकते हो, ठीक है। तो गर्ल्स, ये सारी बातें मैंने अपनी फैशन सेंस और अपने टेस्ट के हिसाब से आपको बताई हैं। अगर आपको इसमें से कोई भी मतलब फैशन ट्रेंड या कोई भी ऐसी बात है जो आपको भी अच्छी लगती है, आपको आप पे सूट करती है, तो आप वो करने के लिए फ्री हो। मैंने सिर्फ अपनी पर्सनल चॉइस जो है वो मैंने आपके साथ शेयर की है, बाकी आपको जो अच्छा लगे आप पहनो। ओके, तो I hope आपको ये वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव और पसंद आई होगी। तो अगर आई है तो प्लीज़ यार लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो, और प्लीज़ प्लीज़ इसको शेयर कर दो बहुत सारे लोगों के साथ, ताकि इस पर बहुत सारे व्यू हो जाएं, ठीक है। तो अभी ना ओके बाय, मैं चलती हूँ अभी, और अगली वीडियो के अगली वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल पे जाओ, बहुत सारी वीडियो हैं ऐसी, वो भी देखो और शेयर करो उन्हें भी, और ओके ट्रेंडिंग में लाओ उन्हें। तो सब्सक्राइब तो आपने कर ही दिया है, ठीक है। तो अभी बाय।